हिमाचल प्रदेश में मानसून के चलते इस समय पर्यटन कारोबार ठप पड़ा हुआ है। मानसून की वज़ा से पर्यटक हिमाचल आने से परहिस कर रही हैं और जिनकी पहले से बुकिंग थी, उन्होंने भी अपनी योजनाएं रद्द कर दी हैं। लेकिन अब खुश खबरी ये है कि मानसून समाप्त होने वाला है और पर्यटकों के लिए हिमाचल प्रदेश एक बार फिर सुरक्षित और आकरशक स्थान बन जाएगा। मौजूदा समय में भी कई पर्यटक हिमाचल प्रदेश का दौरा कर रही हैं और होटलों में 30% तक की ओक्यूपिंसी देखी जा रही है। होटल मालिक और पर्यटन कारोबारी पर्यटकों को आकरशित करने के लिए इस दौरान शांदार डिसकाउंट ओफर कर रहे हैं। हिमाचल प्रदेश पर्यटन विकास निगम ने भी अपने हॉस्टलों में 15 सितंबर तक 40% तक छूट की पेशकश की है। मौसम विज्ञान केंद्र शिमला के वैज्ञानिक शोभित कट्यार ने जानकारी दी है कि हिमाचल प्रदेश से मानसून के रवाना होने में अभी थोड़ा समय लगेगा। सामान यता मानसून 15 सितंबर के बाद या सितंबर के अंध तक हिमाचल प्रदेश से विदा होता है। इसका मतलब है कि अगले तीन हफ्टों में मानसून का असर कम हो जाएगा और इसके बाद परियटकों के लिए यात्रा करना अधिक सुरक्षित होगा। दिखे अगर मानसून की बात करें तो अभी भी मानसून विड्रॉल होने में काफी टाइम है क्योंकि नॉर्मली जो हिमाचल प्रदेश से मानसून जो विड्रॉल होता है वो हमारे लगभग इंड अब दि सेप्टमबर या 15 सेप्टमबर के बाद ही होता है तो अभी भी हम मौसम विभाग के अनुसार, अगले कुछ दिनों में मौसम में उतार चढ़ाव की स्थिती बनी रहेगी, हालांकि वर्तमान समय में किसी भी प्रकार के फ्लैश फ्लर्ड की चेतावनी नहीं है, यदी बारिश के कारण ऐसी स्थिती उत्पन्न होती है, तो समय समय पर अलर्ड जारी किये जाएंगे, वर्तमान में हिमाचल प्रदेश में मौसम की स्थिती बदलती रहती है, कहीं धूप खिल रही है, तो कहीं बूंदा बांदी हो रही है, मानसून के दौरान हिमाचल प्रदेश में भूस खलन, बादल फटने, फ्लैश फ्लड और पेड गिरने जैसी घटनाएं सामने आती हैं, जो परियटकों में डर पैदा करती हैं, हालां कि हिमाचल प्रदेश सरकार और प्रशासन इन समस्याओं से निपटने के लिए पूरी तरह तयार हैं, परियटकों की सुरक्षा के लिए पुक्ता इंतिजाम किये गए हैं, अगर आप भी हिमाचल प्रदेश की यात्रा की योजना बना रहे हैं, तो सबसे पहले आप को यह जान लेना चाहिए कि मानसून का दौर समाप्त होने के बाद यात्रा करना सुरक्षित होगा, आप सितंबर के अंत से हिमाचल प्रदेश की यात्रा की योजना बना सकते हैं, जब मौसम अधिक स्थिर होगा और परियटकों के लिए अधिक सुरक्षित रहेगा, होट कई होटलों में इस समय 30% की occupancy है और discount offer चल रहे हैं, मौसम की स्थिती मानसून के समाप्त होने के बाद हिमाचल प्रदेश में यात्रा करना अधिक सुरक्षित होगा, फ्लैश फ्लड की चेतावनी, फिलहाल कोई फ्लैश फ्लड की चेतावनी नहीं है, लेकिन मौसम की स्थ पर नजर रखी जा रही है, समाप्ती की और बढ़ते हुए मानसून के कारण पर्यटकों को हिमाचल प्रदेश की यात्रा में कोई भी समस्या नहों, इसके लिए सभी जरूरी इंतजाम किये गए हैं, अब जब मानसून समाप्त होने वाला है, तो हिमाचल प्रदेश घूम